हेलो दोस्तों नमस्कार, Omy Tech यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त EPS 95 पेंशनर्स भाई बंधु आप सबका एक बार फिर से हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं EPFO की तरफ से एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना जारी किया गया है, जिससे समस्त EPS 95 पेंशनर्स को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। तो दोस्तों फटाफट से देरी ना करते हुए मैं खबर को शुरू करता हूं और खबर के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि EPS 95 पेंशनर्स को कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि EPFO की तरफ से न्यूज़ सामने निकल के आ रही है कि अड़सठ लाख छोटे प्राइवेट कर्मचारियों को ज़्यादा पेंशन मिलने की तैयारी में लगा हुआ है EPFO. अब EPFO जो अड़सठ लाख प्राइवेट कर्मचारी हैं छोटे, उन्हें किस प्रकार से बढ़ी हुई पेंशन की राशि देगा, उसका एक फार्मूला जो तो तैयार हो चुका है, एक जानकारी जो है तो प्रोवाइड की जा रही है। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि यह खबर नई दिल्ली से निकल के सामने आ रही है, जहां पे अड़सठ लाख छोटे प्राइवेट कर्मचारियों को पेंशन देने की तैयारी की जा रही है। पूरा मामला क्या है, चलिए मैं फटाफट से वीडियो के माध्यम से जान लेता हूं। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि एम्प्लॉई प्रोविडेंट फंड यानी कि EPFO द्वारा भारत के प्राइवेट सेक्टर में जो पंद्रह हज़ार तक ही टोटल सैलरी वाले छोटे कर्मचारियों को ज़्यादा पेंशन देने की तैयारी की जा रही है। तैयारी कैसे की जा रही है वो मैं आपको बताता हूं कि ऐसे सभी कर्मचारियों को EPS 95 pension scheme के तहत पेंशन दी जाती है। सरकार विचार कर रही है कि इन्हें एक मिनिमम फिक्स पेंशन जरूर दी जाए। अब मिनिमम फिक्स पेंशन में उनकी राशि कितनी होगी, इस पे हम लोग बात करेंगे। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि भारत में ऑर्गेनाइज्ड प्राइवेट सेक्टर के अड़सठ लाख कर्मचारी ऐसे हैं जिनका वेतन महज पंद्रह हज़ार रुपये महीना से भी कम है और EPS 95 pension scheme के अंतर्गत वो आते हैं। इनके वेतन से आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत का योगदान EPS 95 pension scheme में जमा किया जाता है। इनके कारण इन कर्मचारियों को न्यूनतम जो पेंशन की रकम है वह एक हज़ार रुपये और अधिकतम सात हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन बनती है। इसी पेंशन को बढ़ाने की तैयारी की जा रही है। मैं आपको बता दूं कि दरअसल कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के पास इस प्रकार के कर्मचारियों के वेतन से जमा हुआ अंठावन हजार करोड़ रुपए ऐसा है जिसे कर्मचारियों द्वारा वापस नहीं लिया गया। अब आप लोग परेशान हो रहे होंगे और हैरान हो रहे होंगे, हालांकि मैं इसके ऊपर से पर्दा हटाता हूं। मैं आपको बता दूं कि जो ऐसे वो कर्मचारी हैं जिन्होंने ईपीएफ आ, अपना जो पेंशन की रकम होती है यानी कि आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत वो EPFO में तो जमा कर दिए, लेकिन जब वो नौकरी अपना छोड़े तो पेंशन की जो रकम होती है वापस आती है उस रकम को उन्होंने लिया नहीं। हालांकि यहाँ पे EPFO का कोई गलती नहीं है, क्योंकि EPFO ने समय समय पर इसकी सूचना जो पेंशनर्स थे, यानी कि जिन्होंने नौकरी छोड़ दी है, उन्हें कराते रहे, उनसे बोलते रहे कि आप अपने पेंशन की राशि ले लीजिए, लेकिन इसके बावजूद भी कर्मचारी लोग वहाँ पे नहीं गए और पेंशन की राशि नहीं लिए। वो पैसा भी जमा रखा हुआ है EPFO के पास में और उसी पैसे से EPFO जो भी EPS 95 पेंशनर्स हैं उन्हें पैसा देना चाहता है। लेकिन चलिए भाई फटाफट से खबर को एक बार देखता हूँ। और लेकिन परंतु यहाँ पे लिखा हुआ है कि अंठावन हजार करोड़ रुपए ऐसा है जिसे कर्मचारियों द्वारा वापस नहीं लिया गया, यानी कि कर्मचारी के वेतन से ईपीएफ के लिए कटौती तो हुई, परंतु नौकरी छोड़ने के बाद कर्मचारी ने EPFO से संपर्क करके अपनी जमा रकम वापस नहीं ली। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने कई बार सार्वजनिक सूचना जारी करके अपना पैसा निकालने के लिए अपील की, परंतु कर्मचारियों की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। यह यही पैसा वर्तमान के कर्मचारियों की पेंशन रख बढ़ाने के उपयोग में लिया जाने वाला है। कर्मचारियों से संबंधित महत्वपूर्ण खबर के लिए कृपया यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, आप देख भी सकते हैं। लेकिन हमें अभी कर्मचारियों की महत्वपूर्ण खबर के बारे में हम नहीं देखना है, वो तो हम फिर बाद में आप लोगों को बता ही देंगे। लेकिन जो महत्वपूर्ण खबर सामने निकल के आ रही है वो यही है कि EPFO के पास में जो फार्मूला आप लोगों को बताया जा रहा था बनाना है कि किस प्रकार से EPS 95 पेंशनर्स की पेंशन में वृद्धि होगी, तो एक महत्वपूर्ण खबर यहाँ पे सामने निकल के आई है कि EPFO के पास में अंठावन हज़ार करोड़ रुपए ऐसा है जो पेंशनर्स ने वापस नहीं लिया है और वही पैसा अब अब EPS 95 पेंशनर्स हैं उन्हें दिया जाएगा, जो जो तो मूक आंदोलन कर रहे हैं, जो एनएसी के बैनर तले जो तो प्रदर्शन कर रहे हैं, साथ ही साथ में जो सरकार से गुहार लगा रहे हैं उनकी पेंशन में वृद्धि के लिए, तो उनके पेंशन में वृद्धि होगा। तो देखना यह है कि EPFO के द्वारा कब जो तो इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और EPS 95 पेंशनर्स की पेंशन में कब वृद्धि की जाती है। लेकिन ये खबर जो EPFO की तरफ से निकल के सामने आ रही है एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है और EPS अब इस खबर को देखने के बाद EPS 95 पेंशनर्स ऐसा लगता है कि बहुत ही जल्द उनकी पेंशन में वृद्धि होगी। दोस्तों इस खबर को अगर आपने पहली बार अभी देखा है तो फटाफट से इसे शेयर करके जितने भी आपके दोस्त लोग हैं सब तक इस खबर को पहुंचाएं। और साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वीडियो में नए हैं, चैनल पे नए हैं, तो आप वीडियो को फटाफट से लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए खबर में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।